हुड़केश्वर थाना अंतर्गत डांगे सेलिब्रेशन हॉल में कैटरर का काम करने वाले तीन युवकों ने भोजन पकाने वाले आचार्य की चाकू और बोतल से वार कर हत्या कर दी। वहीं आचार्य के साथी को गंभीर रूप से घायल कर दिया। पुलिस ने इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस सूत्रों के अनुसार हुड़केश्वर रोड परिसर में डांगे लॉन में आचार्य प्लॉट नंबर सैंतीस doctor Baba Saheb Ambedkar cooperative society Tukaram Nagar Kamthi road निवासी अखिलेश श्यामलाल मिश्रा और उसका साथी ओम उमेश मिश्रा शादी समारोह में भोजन पकाने गए थे। वहां पर रात में आचार्य के साथ काम करने वाले कैटर्स के दो लोग शांतिनगर निवासी अनिल रूपचंद्र खोबरागड़े, तेजस दिगंबर शेंडे और उनके एक साथी ने रुपए के लेन देन को लेकर अखिलेश मिश्रा के साथ विवाद किया। विवाद इतना बड़ा कि आरोपियों ने अखिलेश मिश्रा पर चाकू बोतल से छाती पर वार कर उसकी हत्या कर दी। वहीं बीच बचाव करने आए ओम मिश्रा पर भी आरोपियों ने हमला कर उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। दोनों को उनके भाई इलाज के लिए अस्पताल लेकर आ रहे थे, तभी अखिलेश मिश्रा की रास्ते में मौत हो गई। वहीं ओम गंभीर रूप से घायल है। घटना के समय शादी समारोह संपन्न होने के बाद कैटर्स के कर्मचारी और महिलाएं घर जाने की तैयारी में थे। उसी समय घटना होने से अफरा तफरी मच गई। किसी ने इसकी जानकारी हुड़केश्वर पुलिस को दी। हुड़केश्वर थाने के पीएसआई पंकज लहाने व वरिष्ठ पुलिस अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे। लहाने ने घायल ओम मिश्रा को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया। वहीं अखिलेश मिश्रा के शव का पंचनामा कर उसका शव पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं पीएसआई पंकज लहाने ने वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के मार्गदर्शन में तत्परता दिखाते हुए आरोपियों को तुरंत गिरफ्तार करने में सफलता पाई। पुलिस ने इस मामले में आरोपी अनिल खोबरागड़े और तेजस दिगंबर शेंडे को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों के खिलाफ बानवे की धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN news, nagpur.